नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Adda247 में। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सेंट्रल इंडिया के National Parks. आज मैं कम से कम 5 से 6 National Parks आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। ओवरऑल अगर हम लोग इस कड़ी की बात करें, नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया और नॉर्थ ईस्ट इंडिया, इन सभी के हम लोग नेशनल पार्क से डिस्कस कर चुके हैं। आज का सेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, दिलचस्प, कहीं ना कहीं किसी ना किसी से कोई ना कोई ऐसी चीज़ होगी रिलेटेड जो आपके एग्जाम का पार्ट बनाएगी। अब क्या वो चीज़ है जिसकी वजह से वो नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, वो हम लोग देखेंगे। देखिए, अगर बैंक एग्जाम की बात करते हैं तो वहां तो डायरेक्ट पूछता है कि फलाना फलाना नेशनल पार्क किस, कहां पर, किस स्टेट में लोकेटेड है, यही कि ये नेशनल पार्क किस स्टेट में है, यही एग्जाम में आएगा। बैंक में अक्सर यही देखने को मिलता है, अभी तक 100% का है, 99 के 100%। बट एसएससी, रेलवेज के अलावा जितने भी एग्जाम होते हैं वहां पर उससे रिलेटेड फैक्ट पूछ लेता है किस डिस्ट्रिक्ट में है, या इवन यूनेस्को रिलेटेड अगर कोई स्टेटस दिया गया तो किस वर्ष में दिया गया, तो इस तरीके का। ठीक है, तो डिटेल में स्टडी करेंगे। But guys please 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 फटाफट से इसे मैक्सिमम शेयर करना स्टार्ट करिए, फिर हम लोग जरा फटाफट ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं। Okay okay, good afternoon, good afternoon, जय श्री राधे, सत श्री अकाल। आगे बढ़े यार, सलाम मेरे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। मैं पहले सबसे पहले तो अपने को हाइड कर दे रहा हूं यार, अब जरा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। थंबनेल बड़ा बढ़िया लग रहा है ना यहाँ पर, ये भाई अपना कितनी शानदार तरीके से देख रहा है, इसी को लग रहा है कि सबसे ज्यादा इंपैक्ट कोरोना का इसी को पड़ा है। अब बढ़ते हैं आगे, जरा देखते हैं, ठीक है। यार एक चीज इंपॉर्टेंट आप लोगों को मैं बता देता हूं, जितने भी बच्चे हम लोगों के बैचेस परचेज करते हैं उन लोगों के लिए बहुत अच्छी चीज मैं यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। जस्ट लाइक अ मेंबरशिप आप लोग कहते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर एक है बैंक महापैक। इवन महापैक शब्द जिस भी, जिस भी एग्जाम के पीछे लग जाए, जैसे कि बैंक हो गया, एसएससी हो गया, रेलवे हो गया आपका, इंजीनियर्स हो गया, इसके अलावा टीचर्स हो गया, कोई भी महापैक हो, आप लोगों को यही परचेज करना चाहिए। हाँ मानता हूं कि इसकी कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा है, बट अगर आप लोग 3600 रुपये मान लेते हैं और इसमें से 35% लेस कर देते हैं तो आप ऑन एन एवरेज देखिएगा यहाँ पर कितना अमाउंट आपको पड़ेगा। तो गाइज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बोलूँगा कि बहुत सस्ता आपको ये बैच पड़ता है 3600 रुपए का, और इसकी वैलिडिटी 12 मंथ की होती है। यहाँ पर बैंक के जितने भी एग्जाम होते हैं, एसबीआई पीओ हुआ, क्लर्क हुआ, आई, आईबीपीएस पीओ हुआ, क्लर्क हुआ, ठीक है, क्लर्क। इसके अलावा इवन हम लोग बात करें आरआरबी पीओ हुआ, क्लर्क हुआ, हम लोग के इंडिविजुअल बैचेस जैसे वॉरियर हो गया, चैंपियन हो गया, गेम चेंजर हो गया, इसके अलावा जितने भी बैचेस आ रहे हैं, चाहे मैं अपनी बात करूं, शांतनु सर की, संतोष सर की, इवन किसी की भी बात करूं, वो सारे बैच इसमें मिलते हैं। आप लोगों के लिए वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है, इसे जरा पढ़ते रहा करिए, ठीक है, इसे जरा एक बार ले लीजिए तो बहुत बेहतर रहेगा। कोड यूज करना वाई वन सिक्स एट, आपको डायरेक्ट 35% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप लोग ऐप से परचेज करेंगे अपडेट करके, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, सबसे पहला आज का अपना है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की बात करेंगे और वेस्ट बंगाल में कौन-कौन से National Parks हैं उनके बारे में स्टडी करेंगे। गाइस गौर फरमाइएगा, गौर फरमाइएगा, सबसे पहला जो नेशनल पार्क आएगा वो हम लोग वेस्ट बंगाल के डिस्कस करने जा रहे हैं, गोरुमारा नेशनल पार्क। इसका नाम है गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान। The park is located in the park is located in Jalpaiguri district. यह पार्क जलपाईगुड़ी जिले में स्थित है। It is primarily known for its population of Indian rhinos. ये मुख्य रूप से भारतीय गैंडों की आबादी के लिए जाना जाता है। हो सकता है सवाल पूछ ले कि गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए जाना जाता है, तो भारतीय गैंडों की आबादी के लिए। मैं अगर आपको बात करूं तो मैं लेवल के अकॉर्डिंग ये सेशन डिजाइन कर रहा हूं। अभी तो हम लोग इंडिविजुअली एरिया वाइज डिस्कस कर रहे हैं, उसके बाद पूरा एक सेशन बनाएंगे जिसमें सिर्फ नेशनल पार्क किस मैमल से, किस किस जीव से रिलेटेड है वो सेशन देखेंगे। अभी हमारा प्राइमरी टारगेट है स्टेट वाइज क्लियर करना। तो सबसे पहले याद रखना है गोरुमारा जो राष्ट्रीय उद्यान है, जो गोरुमारा नेशनल पार्क है आपका, ये वेस्ट बंगाल राज्य में स्थित है। आई होप गाइस क्लियर होगा। गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान जो कि जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट में है, कहां पर? वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट सुंदरवन, ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम का पार्ट बनेगा। रीजन देखिए, it is a UNESCO world heritage site inscribed in 1987। ये मेरे भाई यूपीएससी में ईयर वाइज पूछ लेता है। इन यह अठारह सौ उन्नीस सौ सतासी में उत्तीर्ण एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। आपको सिर्फ एक लाइन में याद रखना है कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट ये कब बना था, तो 1987 में। कौन सा? सुंदरवन नेशनल पार्क। सवाल यूं भी आ सकता है कि डायरेक्ट पूछ लेगा आप लोगों से कि UNESCO world heritage site Sundarban जो नेशनल पार्क है इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा 1987 में दिया गया था, यह किस राज्य में लोकेटेड है? तो याद रखना it is located in West Bengal. तो दो हो गए वेस्ट बंगाल के, गोरुमारा और सुंदरवन। टिप्स पे याद रखना गाइस, प्लीज टिप्स पे याद रखना, गोरुमारा एंड सुंदरवन। नेक्स्ट जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान, जल्दापाड़ा राष्ट्रीय उद्यान है Jaldapara national park. It is situated at the foot hills of eastern Himalayas. ये उत्तरी पश्चिम बंगाल के अलीपुर द्वार जिले में पूर्वी हिमालय की तलहटी और तोरसा नदी के किनारे स्थित है, इसलिए इसको याद रखना। It is situated at the foothills of the eastern Himalayas in the Alipurduar district of north West Bengal. मतलब वेस्ट नॉर्दर्न वेस्ट बंगाल में ये अलीपुर डिस्ट्रिक्ट में ईस्टर्न हिमालयाज के फुट हिल में स्थित स्थित है, वहां की तलहटी में स्थित है और ये तोरसा नदी के किनारे स्थित है, इसको याद रखना है। ठीक है, तो यहां से कितने क्लियर हो गए हम लोगों के लिए, गोरुमारा, सुंदरवन और जल्दापारा। गोरुमारा रिलेटेड तो सिर्फ एक ही पॉइंट समझ में आया कि जल, जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और राहिनोस के लिए फेमस है। इसके अलावा समझ में ये आ गया सुंदरवन को यूनेस्को हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था 1987 में। जल्दापारा नेशनल पार्क अलीपुरद्वार डिस्ट्रिक्ट में स्थित है जो कि तोरसा नदी के किनारे है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। गाइस तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गए। नेक्स्ट आ गया Neora valley national park. Neora valley national park, Neora valley national park. Neora valley जो नेशनल पार्क है is situated in the Kalimpong district in West Bengal. कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट नहीं है इससे रिलेटेड। ये न्योरा घाटी जो राष्ट्रीय उद्यान है पश्चिम बंगाल के कालिम्पोंग जिले में स्थित है। यार नॉर्मल एक लाइन में याद रखना है कि वेस्ट बंगाल के हमारे National Parks में एक और नेशनल पार्क ऐड करिएगा, Neora valley national park. Guys फटाफट फटाफट पहले तो लाइक ठोक दो यार तुम लोग।
आगे बढ़े दोस्त, यहां से क्लियर हो गया हम लोगों के लिए गोरुमारा, गोरुमारा हो गया, सुंदरवन हो गया, फिर हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया जल्दापारा, जल्दापारा नेशनल पार्क देख लिया, फिर आगे अपने लिए Neora valley national park, Neora valley national park, one more national park, Singalila national park. It is located in the Singalila ridge at the altitude of more than 7000 feet above sea level in the Darjeeling district. यह दार्जिलिंग जिले में पूछा जा सकता है कि सिंगलीला नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है, तो यह दार्जिलिंग जिले में स्थित है। समुद्र तल से 7000 फीट से अधिक की ऊंचाई पर सिंगलीला रिज पर स्थित है। गाइस गौर फरमाइएगा, सिंगलीला राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? यह आपका दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में है और इसको इंडियन नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था 1992 में। It was made an national park in 1992। ये से 1992 में एक राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। क्लियर है यहां तक सारी चीजें? और बक्सा टाइगर रिजर्व याद रखना है। बक्सा भी फेस्टिवल भी कहां पर रहा था? तो बक्सा फेस्टिवल भी आपका यहीं पर ही रहा था, इसी टाइगर रिजर्व में। और ये कहां पर है? वेस्ट बंगाल में है। तो कौन-कौन से नेशनल पार्क हम लोगों के रहे अभी तक हम लोगों ने देखा, जितने आप लोगों को याद हो रहे हैं गाइस याद रखना। सबसे पहले गोरुमारा, सुंदरवन, जल्दापारा, न्योरा वैली। गोरुमारा, सुंदरवन, जल्दापारा, न्योरा वैली, सिंगलीला और बक्सा। देखो इतना याद रखना है आप लोगों को, यही अपने एग्जाम का पार्ट बनेगा। इसी तरीके से इसी फ्लो में याद रखना है। गोरुमारा, सुंदरवन, जल्दापारा, न्योरा वैली, सिंगलीला और यहां पर Buxa. Guys please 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 focus करके चलिएगा, एक एक नंबर में एग्जाम में आएगा। गोरुमारा, सुंदरवन, जल्दापारा, न्योरा वैली, सिंगलीला और सिंगलीला और आगे बक्सा। ये जितने भी National Parks हैं आपके वेस्ट बंगाल में, टाइगर रिजर्व आपके वेस्ट बंगाल में स्थित हैं। क्लियर है? एक बार लिख देना यस सर क्लियर है तो दोस्त इसी फ्लो में याद रखना है। और जितने SSC वाले बच्चे हैं डिस्ट्रिक्ट भी याद रखेंगे। सर प्लीज नेशनल पार्क की PDF प्रोवाइड करेगा। हाँ, सेशन कंप्लीट होने के बाद आपको PDF कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है। ओके भाई, मेरा नाम पूछ रहे हो, याद होगा यार, अब बच्चों को बताया यार, आशीष गौतम जीए गुरु, इतने काफी है। आशीष गौतम जीए गुरु, देखो यार जीए गुरु ही वो शब्द है जिसने कहीं ना कहीं मुझे बनाया है, तो यार आशीष गौतम जीए गुरु तो जरूरी है नाम के आगे लिखा होना, ठीक है। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। अब जरा समझना, राजस्थान की बात करते हैं। राजस्थान अपने लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, यहां से का, काफी कुछ चीजें यहां सीखने को मिलेंगी। केवलादेव नेशनल पार्क, ठीक है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, इसको केवलादेव घाना नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग? केवलादेव घाना नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं।
Formerly known as the Bharatpur bird sanctuary. ये राजस्थान के भरतपुर में स्थित है और इसी नाम से इसे जानते थे भरतपुर बर्ड सेंचुरी। अब इसका नाम है केवलादेव नेशनल पार्क या Keoladeo Ghana national park. I hope guys clear होगा। In 1985 the park was declared UNESCO world heritage. भैया इस पर अपन का हाथ हो गया है, इसका मतलब ये काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। अब देखो कैसे इंपॉर्टेंट, यूपी पीसीएस वाले दोस्तों, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा कब दिया गया था? तो आंसर बनता है 1985 में। भरतपुर वर्ल्ड सेंचुरी का अब नाम क्या है? केवलादेव नेशनल पार्क है। या केवलादेव नेशनल पार्क कहां पर है? राजस्थान के भरतपुर में है। अच्छा, केवलादेव घाना नेशनल पार्क के नाम से भी हम लोग इसे जानते हैं, इतना क्लियर होना चाहिए। In 1985 the park was declared as UNESCO world heritage site. 1985 में पार्क को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। केवलादेव जो घाना नेशनल पार्क है इसको पहले भरतपुर वर्ल्ड सेंचुरी के नाम से भी जाना जाता था। Next, Sariska tiger reserve. Sariska tiger reserve is a tiger reserve in Alwar district of Rajasthan. ये राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट में है। बस एक लाइन में देखो, जहां ज्यादा डिटेल नहीं है वहां सिर्फ इतना याद रखेंगे कहां पर लोकेटेड है। जो सरिस्का टाइगर रिजर्व है ये आपका कहां लोकेटेड है? अलवर डिस्ट्रिक्ट में। क्लियर हो गया? केवलादेव क्लियर है, सरिस्का दोनों क्लियर होना चाहिए, सरिस्का और Keoladeo. Next, Ranthambore national park. बहुत लोग भैया घूमना पसंद करते हैं रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। रणथंभौर वाज एस्टेब्लिश्ड, जरा ध्यान से सुनिएगा, Ranthambore was established as the Sawai Madhopur game sanctuary in 1955। 1955 की बात हो रही है, 1955 में इसे सवाई माधोपुर गेम सेंचुरी के रूप में स्टैब्लिश किया गया था। और एक ये 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व के रूप में भी इसको डिक्लेयर किया गया था। तो अपने काम की चीज बनी कि सवाई माधोपुर गेम सेंचुरी का नाम आज क्या है, तो रणथंभौर नेशनल पार्क है। इसे प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व के तहत कब डिक्लेयर किया गया था? 1973 में। लेकिन ये जो नेशनल पार्क बना था ये 1980 में बना था, 1980 में आते आते इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया था। बैंक के लिए डिस्ट्रिक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान याद रखना है, इसका नाम पहले सवाई माधोपुर गेम सेंचुरी हुआ करता था। रणथंभौर को भारत सरकार द्वारा 1955 में सवाई माधोपुर खेल अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। 1973 में एक प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व में घोषित किया गया था। 1 नवंबर 1980 को रणथंभौर एक राष्ट्रीय उद्यान बन गया। तो कौन कौन से होगा यहाँ पर? केवलादेव, सरिस्का और रणथंभौर। केवलादेव, सरिस्का और रणथंभौर, ये आपको याद रखना है। केवलादेव, सरिस्का और Ranthambore. Next, desert national park, इससे रिलेटेड भी ज्यादा डेटा नहीं है, सिर्फ यही है कि ये आपके राजस्थान में स्थित है और जैसलमेर और बाड़मेर के पास स्थित है, सिर्फ इतना याद रखना। तो सिर्फ केवलादेव, सरिस्का, रणथंभौर और डेजर्ट, क्लियर है? केवलादेव, सरिस्का, रणथंभौर और डेजर्ट। कोशिश करिए चीजों को रिटेन रख पाओ। मैं भी देखो इसी, इसी इसी तरीके से काम करता हूं, इसी तरीके से आप लोगों को भी काम करना है, ठीक है। Darra national park, current name of the national park is Mukundra Hills National Park. इसे याद रखना दोस्त, ये आज मेरे लिए नया रहा था। राष्ट्रीय उद्यान का वर्तमान नाम मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है। दर्रा चंबल और जवाहर सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से मिलकर ये बना है। दर्रा चंबल और जवाहर सागर जो वन्यजीव अभ्यारण्य है, तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के, दर्रा चंबल और जवाहर सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन तीन सेंचुरी से मिलकर ये नेशनल पार्क बना है, जिसको दर्रा नेशनल पार्क या यूं कहें मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क कहते हैं। मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क आपका कहाँ लोकेटेड है? ये राजस्थान राज्य में स्थित है, ठीक है। बैंक लिए आपको सिर्फ डायरेक्ट याद रखना है कि ये किस राज्य में स्थित है, ठीक है। केवलादेव, रणथंभौर, सरिस्का, डेजर्ट, दर्रा। हम लोगों ने कौन कौन सा देख लिया? केवलादेव, सरिस्का, रणथंभौर, डेजर्ट, दर्रा, ये पांच नेशनल पार्क अपने लिए क्लियर हो गए। गाइस प्लीज सेशन को लाइक जरूर कर देना, 1000 प्लस बच्चे देख रहे हैं, प्लीज लाइक जरूर करते चलेगा। नेक्स्ट बांधवगढ़ नेशनल पार्क। अब आते हैं मध्य प्रदेश के। हम लोगों ने राजस्थान के कितने देख लिए दोस्त? पांच राजस्थान के देख लिए, और हम लोगों ने एक दो तीन चार पांच छह वेस्ट बंगाल के देख लिए। देखो एक बार का इन्वेस्टमेंट है, ये नंबर्स जो है ना ये फिक्स्ड हैं, इससे ज्यादा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट जरा देखना, अब आते हैं मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश के वैसे कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार और कूनो, यही तो है। देखो यही तो नेशनल पार्क है सारे के सारे। बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार और कूनो, ठीक है। कूनो को 2018 में नेशनल पार्क का स्टेटस दिया गया था। एक बार फिर सुनेगा, बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार और कूनो। जैसे मुझे टिप्स पे याद है ऐसे ही आपको याद रखने हैं। एक एक करके इनके डिटेल जरा देखते हैं। सबसे पहले बांधवगढ़ नेशनल पार्क। बांधवगढ़ जो नेशनल पार्क है ये आपका उमराई डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, मध्य प्रदेश के। यह मध्य प्रदेश के उमरिया जिले, इट इज उमरिया, उमरिया जिले में स्थित है। It was declared national park in 1968। 1968 में इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था और 1993 में, जिस दौरान मैं इस धरती पर आया था, उसी वर्ष में मेरे भाई इसे टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया। तो 1993 में ये टाइगर रिजर्व बना था, 1968 में ये नेशनल पार्क बना था। ये मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है। इसका नाम है Bandhavgarh national park, Bandhavgarh national park. Next आते हैं वन विहार नेशनल पार्क। जब कभी भी कोई भाई कैपिटल सिटी में लोकेटेड है तो उसे काफी इंपॉर्टेंट मार्क करेगा। ये जो वन विहार नेशनल पार्क है भोपाल में स्थित है, मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है और इसे नेशनल पार्क 1979 में डिक्लेयर किया गया था। It was declared national park in 1979। I hope guys clear होगा। वन विहार जो नेशनल पार्क है, वन विहार जो राष्ट्रीय उद्यान है, यह कहां पर स्थित है? भोपाल में है और ये नेशनल पार्क 1979 में डिक्लेयर किया गया था। आप लोग इसी फ्लो में याद करना, भले मैंने ऊपर नीचे लिख रखे हैं। बांधवगढ़, कान्हा, माधव, बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंचिल, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट कान्हा टाइगर रिजर्व, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग कान्हा किसली नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। कान्हा किसली नेशनल पार्क या यूं कहें कान्हा टाइगर रिजर्व, ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है दोस्त। अच्छा, it is also the first tiger reserve in India to officially introduce mascot, मतलब किसी टाइगर रिजर्व का खुद का एक शुभंकर है, उस ये फर्स्ट टाइगर रिजर्व है। देखो ये काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट है यहाँ पर, यह भारत में आधिकारिक रूप से शुभंकर का पहला बाघ अभ्यारण्य है, फर्स्ट टाइगर रिजर्व है। और जो ये जिसका मैस्कोट क्या है, भूर सिंह द बारासिंगा, जो स्वैम्प डियर होता है ना, स्वयं दल दली हिरण हिरण होता है, मतलब बोर सिंह जो बारासिंगा है वो इसका ऑफिशियल मैस्कोट है। किसका दोस्त? कान्हा टाइगर रिजर्व का। आई होप गाइस क्लियर होगा, आई होप यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी, ठीक है। नेक्स्ट देखना, ये काफी इंटरेस्टिंग था, माधव नेशनल पार्क, इससे रिलेटेड हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ग्वालियर डिवीजन में शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, यह ग्वालियर संभाग के शिवपुरी जिले में स्थित है। ये वाला पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। It was named after the Madhav Rao Scindia, इसका जो नाम पड़ा था वो माधवराव सिंधिया साहब के नाम पर पड़ा था, जो कि ग्वालियर के महाराजा रहे थे और ये सिंधिया डायनेस्टी से डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। मराठास की जो सिंधिया डायनेस्टी है ना, उससे बिलोंग करते थे। इन इनका इसका नाम मतलब नेशनल पार्क का नाम ग्वालियर के सिंधिया राजवंश से संबंधित ग्वालियर के महाराजा माधवराव सिंधिया के नाम पर रखा गया था। आई होप गाइस क्लियर होगा, क्लियर होगा यहां तक। नेक्स्ट माधव प्लांट, देखो हम लोगों ने फोसिल नेशनल पार्क पढ़ा था, उसका नाम है Mandla plant fossil national park, Mandla plant fossils national park. Guys याद रखना, बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, फॉसिल था ना फॉसिल, उसका नाम है Mandla plant fossil national park. Bandhavgarh, Kanha, Madhav, Panna, Pench, fossil, Satpura, Van Vihar और कूनो। इसमें जो फॉसिल है ये इसका नाम है Mandla plant fossils national park, ठीक है, Mandla plant fossils national park. Next यार पन्ना नेशनल पार्क, ये आपका छतरपुर और पन्ना डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है मध्य प्रदेश के। इसे 1993 में ट्वेंटी सेकेंड टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया था भारत का, और मध्य प्रदेश का ये पांचवा टाइगर रिजर्व बना था। Panna was given the award of excellence in 2007। 2007 में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया था। किस चीज के लिए? As the best maintained national park of India. Tourism जो मिनिस्ट्री है उसने best maintained national park of India के रूप में इसको 2007 में अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया था। ये काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट याद रखना है। इन्हीं वजह से ये नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट बनते हैं और एग्जाम का पार्ट बनते हैं, ठीक है गाइज, आई होप क्लियर होगा।
Next, Pench National Park. Pench National Park, it was established in 1975. It include the Pench Tiger Reserve. यह इसमें पेंच टाइगर रिजर्व स्थित है और इसको 2011 में बेस्ट मैनेजमेंट अवार्ड दिया गया था। बेस्ट मैनेजमेंट अवार्ड किसको दिया गया था यहाँ पर? पेंच नेशनल पार्क को। जहां कहीं भी आपको कुछ भी इंटरेस्टिंग फैक्ट दिखे, एडिशनल फैक्ट दिखता है किसी भी नेशनल पार्क से रिलेटेड, वो आपको याद रखना है। वो दोस्त आपको याद रखना है, वही उसको बहुत इंपॉर्टेंट यहां पर बनाएगा। क्लियर है? वही आपको यहां पर इंपॉर्टेंट बनाएगा, ठीक है दोस्त, वही मतलब इस नेशनल पार्क को। नेक्स्ट यार, सतपुरा टाइगर रिजर्व, इसे सतपुरा नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं, होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये लोकेटेड है। इसके अलावा कूनो नेशनल पार्क है और ये कूनो नेशनल पार्क है, सो नेशनल पार्क का स्टेटस 2018 में दिया गया। इससे पहले वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करता था। तो कौन कौन से हो गए? बांधवगढ़, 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 कान्हा, माधव, पन्ना, Pench, fossil, Mandla plant, Mandla plant fossil national park, ठीक है। बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार और कूनो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, कुल मिलाकर भाई 9 नेशनल पार्क हो गए। बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार और कूनो, ये सारे आपके मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। भाई क्लियर है, समझ में आ गया तो ये एक बार लिख दो यस सर। अच्छा आज एक काम करेगा, जितने बच्चे मेरे साथ लाइव जुड़े हैं आज आप लोग ना गूगल पे, यूट्यूब पे, जहां पर भी आपका मन करे आशीष गौतम जीए गुरु सर्च करके देखना, आशीष गौतम जीए गुरु, ठीक है। इतना छोटा सा काम करना तुम लोग, ठीक है, इतना काम करोगे ना सर तबीयत तो ठीक है अम्मा, बिल्कुल तबीयत ठीक है, टेंशन ना लिया करो। असल में दोस्त मैं तुम्हें तबीयत खराब सी लगती रहती क्योंकि ना मेरी जिंदगी में ना सिर्फ पढ़ने के अलावा कोई काम बचा नहीं है, तो मैं सिर्फ पढ़ता ही रहता हूँ। तो इसलिए तुमको लोगों को लगेगा कि हाँ यार बंदा हमेशा थका थका सा लगता है, तो वो क्या करूँ यार, आदत है। Okay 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 okay, चलिए गाइस बहुत बढ़िया, जरा नेक्स्ट देखना, काफी इंपॉर्टेंट है छत्तीसगढ़ के भी, गुरु घासीदास नेशनल पार्क, इसी को अभी टाइगर रिजर्व 2019 की न्यूज है भाई, देखो करंट से लिंक कर रहा हूं, 2019 की न्यूज है। छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है गुरु घासीदास नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व भाई डिक्लेयर किया जाएगा, ठीक है, टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, कंगेर घाटी नेशनल पार्क, इसे 1992 में नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था, ये तो क्लियर है। कंगेर घाटी, गुरु घासीदास, इंद्रावती, तीन ही है, कंगेर घाटी, इंद्रावती और गुरु घासीदास। नेक्स्ट यार, इंद्रावती जो नेशनल पार्क है ये बीजापुर डिस्ट्रिक्ट में है और इसको नेशनल पार्क का स्टेटस 1975 में दिया गया था। 1975 में इंद्रावती नेशनल पार्क को, मतलब इंद्रावती को नेशनल पार्क का स्टेटस दिया गया था। ये एग्जाम में एसएससी में पूछ लिया जाता है किस डिस्ट्रिक्ट में है, कब इसे नेशनल पार्क का स्टेटस दिया गया था, कब नेशनल पार्क का स्टेटस दिया गया था, इस पे गौर फरमाइएगा।
ठीक है दोस्त, कंगेर घाटी नेशनल पार्क 1992 में इसे नेशनल पार्क का स्टेटस दिया गया, बीजापुर डिस्ट्रिक्ट में, और नेशनल पार्क 1975 में इसे स्टेटस दिया गया था। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, झारखंड में इकलौता नेशनल पार्क है, इसका नाम है बेतला नेशनल पार्क, बेतला राष्ट्रीय उद्यान। ये ना, ये जो आपका झारखंड है ना, उसके पलामू डिस्ट्रिक्ट में, झारखंड के पलामू डिस्ट्रिक्ट में जो छोटा नागपुर प्लेटू है, जो पठार है ना, वहां पर स्थित है। यह झारखंड के पलामू जिले में छोटा नागपुर पठार पर स्थित है बेतला नेशनल पार्क, इसको याद रखना। आई होप गाइस क्लियर होगा। इसके अलावा दोस्त आप लोगों को उड़ीसा के और याद रखने एक लाइन में, Bhitarkanika, Similipal, Nandankanan zoological national park, PDF में आपको ये तीनों और मिल जाएंगे। भीतरकनिका, सिमलीपाल, नंदनकानन, इसको मैं ऐड नहीं कर पाया था due to lack of time, but मैं इसको अभी PDF में ऐड कर दूंगा, तो PDF में आपको इससे रिलेटेड सारे फैक्ट मिल जाएंगे। ठीक है, Bhitarkanika, Similipal, Nandankanan zoological national park, ये सारी भी आपके कहां पर लोकेटेड है, ये सारे उड़ीसा राज्य में स्थित हैं। ये रहा दोस्त आज का सेशन। अभी आप जाइएगा नहीं, 11 बजे आपके साथ हमारे सौरभ भाई आएंगे रीजनिंग लेके, जो मतलब 1 बजे, 11 बजे आपके साथ जुड़ते थे, अब 1 बजे उनकी क्लास होगी, तो उसमें आप लोगों को जुड़ना है। मैं फिर सजेस्ट करूंगा जितने भी बच्चे भाई अलग अलग बैचेस में पैसे खर्च करते, प्लीज गाइस थोड़ा समझ ध्यान से, बड़े पैसे की कीमत है और एक प्लानिंग के साथ अपना पैसा खर्च करिए। मैं ये स्पेशली बैंक महापैक इसलिए रिकमेंड करूंगा, बैंक महापैक, एसएससी महापैक, अगर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं हमेशा महापैक ले लीजिए। उसमें आपके पूरे साल में जितने भी हमारे एग्जाम हैं वो सारे कवर होंगे और सारे आपको इसमें क्रेडिट कर दिए जाएंगे, आपको अलग से पेमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है। हार्डली हार्डली अगर छत्तीस सौ रुपये का अगर आप प्राइस निकालते हैं सिक्सटी फाइव परसेंट, तो ये आपको बहुत सस्ता पड़ेगा। और इसके बाद यार दोस्त मुझे नहीं लगता कि आपको किसी भी कि पूरे साल में कोई भी बैच लेने की जरूरत पड़ेगी। और इसमें आपको सारे मेरा, पीयूष का, मतलब इंग्लिश के हमारे चार फैकल्टी, चार फैकल्टीज के बैचेस आ रहे हैं, तो वो सारे बैचेस आपको इसमें मिलेंगे। तो इसी को आपको ले तेईस सौ चालीस रुपए का ये पूरा पड़ने जा रहा है, ठीक है, थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट के बाद तो चौबीस सौ रुपये, मतलब दो सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से पड़ेगा। ले लीजिए मेरे भाई, बहुत फायदा। इंटरव्यू का बैच, प्री का बैच, मेंस का बैच, सारे इसी में आपको मिलते हैं। ये आप लोगों को याद रखना है। सेशन पसंद है प्लीज लाइक करिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। जितने नए बच्चे आए हैं प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Good bye, take care, all the best, bye bye, take care, अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए। Hasta la vista.